हेलो स्टूडेंट्स, मैं vv Study से संतोष कुमार। आज हम शुरू करेंगे MANAGEMENT TRAINING AND DEVELOPMENT के पार्ट थ्री को। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। Okay, part three, process of process of learning in training. ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। What is training? Training क्या होता है पहले ये समझते हैं। ठीक है, training training refers to the teaching of specific knowledge and skills required on the individual's present job. Training एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके थ्रू न्यू और एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय की जो रिक्वायर्ड स्किल्स सिखाई जाती है ताकि वह अपने टास्क को इफेक्टिवली एफिशिएंट एग्जीक्यूट कर सके। ट्रेनिंग के थ्रू एम्प्लॉयज़ के रिक्वायर्ड स्किल्स को डेवलप किया जाता है। जब कोई न्यू एम्प्लॉय किसी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करता है तो उसे रिक्वायर्ड स्किल सिखाई जाती है। ठीक है, training is about for example कि किसी पार्टिकुलर मशीन को ऑपरेट करने के लिए किसी इक्विपमेंट को कैसे उसे यूज़ करना है, किसी टूल को कैसे यूज़ करना है, किसी सॉफ्टवेयर को कैसे यूज़ करना है, प्रोडक्शन प्रोसेस को कैसे एग्जीक्यूट करना है, डिसीजन मेकिंग को कैसे कैसे यूज डिसीजन मेकिंग कैसे करनी है। ठीक है, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल सिखाई जाती है, सुपरवाइजर स्किल सिखाई जाती है। तो ट्रेनिंग ज़रूरी होती है न्यू एम्प्लॉयज़ के लिए भी और एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय के लिए भी। एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय के लिए इसलिए ज़रूरी होती है कि जो बिजनेस एनवायरनमेंट चेंज होता है, कंपनी किसी नए प्रोडक्ट को डेवलप करती है या नए सर्विसेज जो डेवलप करती है या फिर नई सर्विसेज प्रोवाइड करती है, तो इसके लिए वह अपने एम्प्लॉय को ट्रेनिंग दिलवाती है। फॉर एग्जांपल, कंपनी अपने प्रोडक्शन प्रोसेस के अंदर किसी नई टेक्नोलॉजी को इम्प्लीमेंट करती है तो इस टेक्नोलॉजी के साथ फैमिलियर करने के लिए एम्प्लॉय को ट्रेनिंग दिलवानी पड़ती है। ठीक है, तो यह इसी तरह कंपनी के अंदर किसी नए सॉफ्टवेयर को इम्प्लीमेंट किया जाता है। अगर पहले कोई काम मैनुअल हो रहा था तो अब मैनुअल काम को सॉफ्टवेयर के ऊपर शिफ्ट करना है तो तब भी इम्प्रेस को ट्रेनिंग दी जाती है। तो ट्रेनिंग एक शॉर्ट टर्म प्रक्रिया है जो कि स्पेसिफिक टाइम पीरियड के अंदर एग्जीक्यूट किया जाता है ताकि एम्प्लॉयज़ के अंदर रिक्वायर्ड स्किल्स को डेवलप किया जा सके। एम्प्लॉयज़ के अंदर रिक्वायर्ड स्किल्स को डेवलप करना इसलिए ज़रूरी होता है कि इससे पहले एम्प्लॉयज़ इफेक्टिव होते हैं, एफिशिएंट होते हैं, उनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, उनकी एफिशिएंसी बढ़ती है। तो ट्रेनिंग के गोल क्या होते हैं, किस वजह से ट्रेनिंग दी जाती है, समझ में आ गया? ओके, तो तो अब आगे चलते हैं। ट्रेनिंग के गोल एंड ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं। ठीक है, गोल्स ऑफ ट्रेनिंग, इसको हम समझ लेते हैं। ठीक है, Okay, increase production. Increase production, company अपनी प्रोडक्शन को मैक्सिमाइज करना चाह रही है। अगर एम्प्लॉय ट्रेंड होंगे, एम्प्लॉयज के पास रिक्वायर्ड ट्रेनिंग होगी, तो वह रिलेवेंट मशीन को इफेक्टिवली इफेक्टिवली यूज कर सकते हैं, तो इससे प्रोडक्शन मैक्सिमाइज हो जाता है। अब आते हैं मिनिमाइज वेस्टेज में। मिनिमाइज वेस्टेज, अगर एक स्किल्ड व्यक्ति काम करेगा ना तो वो वेस्टेज कम से कम होंगे, और ना ही अनस्किल्ड जो व्यक्ति है वो काम करेगा तो वेस्टेज ज़्यादा से ज़्यादा होंगे। ट्रेनिंग इसलिए दी जाती है कि जो वर्कर्स होते हैं, जो एम्प्लॉयज़ होते हैं, वो डिफरेंट इक्विपमेंट को, डिफरेंट टूल्स को इफेक्टिवली और एफिशिएंट उस यूज़ कर सके, और उससे आपकी वेस्टेज कम से कम होगी। जब प्रोडक्शन मैक्सिमाइज हो जाता है तो वेस्टेज मिनिमम हो जाते हैं, ठीक है। तो वो ओवरऑल प्रोडक्शन कॉस्ट मिनिमाइज हो जाती है, ठीक है। ओवरऑल प्रोडक्शन कॉस्ट मिनिमाइज हो जाता है, ठीक है। Increase customer satisfaction. Customer satisfaction को इंक्रीज करने के लिए, कस्टमर सर्विस को इम्प्रूव करने के लिए भी एम्प्लॉयज को ट्रेनिंग दिलवाई जाती है। तो cope to cope change in business environment and technology. Okay, and to to cope change in business environment and technology. Company नई कंपनी नई सी प्रोडक्ट्स बनाने जा रही बनाने की कोशिश करती है, नई सर्विसेज प्रोवाइड करती है, अपनी बिजनेस एक्सपेंशन करती है, तो बिजनेस एनवायरनमेंट के अंदर जो चेंज आता है उसको कॉप करने के लिए भी एम्प्लॉयज को ट्रेनिंग दिलवाई जाती है, ठीक है। ओके, अब हम स्टडी करते हैं कि training process in HRM, training की जो प्रोसेस होती है ह्यूमन रिसोर्स MANAGEMENT में वो क्या होती है। तो सबसे पहला है सिक्स डिफरेंट टाइप के होते हैं, जैसे identification of training needs, set training goals and objective, select of appropriate training method, implement training program, evaluate training program, feedback of training, ठीक है। तो इसको हम क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट स्टेप से हम स्टेप बाय स्टेप समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ओके, सबसे पहले हम समझते हैं identification of training needs. Training needs को आइडेंटिफाई करना, एम्प्लॉयज़ को किस पार्टिकुलर ट्रेनिंग के रिक्वायरमेंट है और एम्प्लॉयज़ को इस ट्रेनिंग की रिटायरमेंट, जो रिटायरमेंट है क्यों, तो ट्रेनिंग की नीड आइडेंटिफाई करने के लिए डिफरेंट क्वेश्चंस के आंसर्स को तलाश किया जाता है। फॉर एग्जांपल what, कौन सी ट्रेनिंग रिक्वायर्ड है, वहीं क्यों ट्रेनिंग रिक्वायर्ड है, व्हेन, कब कब ट्रेनिंग चाहिए, वेयर की पार्टिकुलर एम्प्लॉय को ट्रेनिंग चाहिए और कौन ट्रेनिंग प्रोवाइड करेगा, ये सारे क्वेश्चन के आंसर दिए जाते हैं। ट्रेनिंग नीड को आइडेंटिफाई करने के लिए एम्प्लॉयज़ को एक्चुअल परफॉर्मेंस को स्टैंडर्ड के साथ कंपेयर करने के लिए भी आप ट्रेनिंग नीड को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अगर एम्प्लॉयज़ की जो एक्चुअल परफॉर्मेंस है, जो एम्प्लॉयज़ की जो एक्चुअल परफॉर्मेंस है वो स्टैंडर्ड से है, स्टैंडर्ड से बिलो है, बिलो मतलब कम, स्टैंडर्ड से बिलो है, ठीक है, एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस पर स्टैंडर्ड नहीं है तभी एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट होती है। और अगर एम्प्लॉयज़ की परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस पर स्टैंडर्ड है तो इसका मतलब यह है कि किसी ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट नहीं है। Assess current and future challenge, assess current and future challenge, इस कंपनी को जिन चैलेंजों को सामना करना पड़ता है उन चैलेंज को डील करने के लिए भी एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग दिलवाई जाती है। फॉर एग्जांपल करंट चैलेंज में आता है कि कंपनी को करंट चैलेंज में आना है कि कंपनी को प्रोडक्शन कास्ट बहुत ज़्यादा है, वो वारंटी क्लाइंट्स क्लाइंट्स बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, वेस्टेज बहुत ज़्यादा हो रहा है। इन इश्यूज को एड्रेस करने के लिए ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट होती है। इस तरह के फ्यूचर चैलेंजेस हैं। फ्यूचर चैलेंजेस फ्यूचर चैलेंजेस में क्या होता है कि फ्यूचर चैलेंजेस का मतलब यह होता है कि फ्यूचर के अंदर कंपनी अपने बिजनेस को एक्सपेंड करना चाह रही है तो इसके लिए एम्प्लॉयज़ को प्रिपेयर करना है। या फ्यूचर के अंदर अगर कोई जॉब पोजीशन वीकेंड होती है तो फॉर एग्जांपल डिफरेंट या डिफरेंट पोजीशन की अगर लोग जॉब छोड़ के जाते हैं तो या उनके अंदर उनकी ट्रांसफ़र हो जाता है या फिर डेथ हो जाती है तो वो डिज़ाइन कर सकते हैं इन जॉब के लिए। ठीक है, तो तो डिफरेंट पोजीशन को फाइल करने के लिए भी एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग दी जाती है। एम्प्लॉयज़ कैपेबल कैपेबल कैसे होंगे कि हम अगर कोई जॉब पोजीशन विकेट होती मतलब पास में होती है तो नीचे किसी एम्प्लॉय को वहाँ पर अपॉइंट किया जाता है। ओके, अपॉइंट किया जाता है। ट्रेनिंग नीड के अंदर इस चीज़ को भी आइडेंटिफाई किया जाता है कि ट्रेनिंग इंडिविजुअल लेवल पर चाहिए या फिर ग्रुप लेवल पर चाहिए। इंडिविजुअल लेवल पर मतलब यह है कि किसी किसी एक पार्टिकुलर एम्प्लॉय को ट्रेनिंग चाहिए कि उसकी परफॉर्मेंस पर स्टैंडर्ड नहीं है तो उस एम्प्लॉय को ट्रेनिंग अरेंज कर सकते हैं। ग्रुप लेवल का मतलब यह होता है कि अगर कंपनी के अंदर बहुत सारे चेंज आ गया तो टेक्नोलॉजिकल चेंज आ गया तो कंपनी के पॉलिसीज चेंज होगी, कंपनी के वर्क प्रैक्टिस चेंज हो, होगा, या फिर कंपनी ने किसी नई प्रोडक्ट को डेवलप करना करना है तो इसके लिए बहुत सारे एम्प्लॉयज़ को एक साथ ट्रेनिंग दी जाती है। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं set training goals and objective. Training and goals objective को सेट करने के लिए ट्रेनिंग दिलवाई जाती है। ठीक है, क्या आप अचीव करना चाहते हैं, अगर एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग मिल जाएगी तो उस कंपनी का क्या अचीव करना, उस कंपनी को क्या अचीव करना होगा, कंपनी का जो गोल है, ऑब्जेक्टिव्स हैं, वो कैसे पता चलेगा। ट्रेनिंग का पहला ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि एक्चुअल परफॉर्मेंस एक्चुअल परफॉर्मेंस है जो स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस उसके अंदर अगर कोई गैप है तो उस गैप को एलिमिनेट करना या फिर मिनिमाइज करना, एम्प्लॉयज़ की परफॉर्मेंस को स्टैंडर्ड करना, अरेस्ट लेकर आना रेस्ट आना नेक्स्ट इसका ऑब्जेक्टिव होता है। तो इम्प्लीमेंट लेटेस्ट टेक्निक्स टेक्निक्स एवं टेक्नोलॉजी इन प्रोडक्शन प्रोसेस के प्रोडक्शन प्रोसेस के अंदर कई नई टेक्नोलॉजी को इन इम्प्लीमेंट करना या किसी लेटेस्ट टेक्निक को यूज करना, इसके अलावा भी एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग दिलवाई जाती है। ठीक है, इसके अलावा भी क्या दिया जाता है, ट्रेनिंग दिलवाई जाती है। Improve quality of products and services, अगर कंपनी अपनी प्रोडक्ट्स की क्वालिटी को इम्प्रूव करना चाहती हो तो अपनी सर्विसेज के स्टैंडर्ड को इम्प्रूव करना इनको इम्प्रूव करना चाहिए, तो इसके लिए भी वह एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग दिलवाती है। रिजॉल्व बिहेवियरल इश्यूज, अगर एम्प्लॉयज़ के अंदर बिहेवियरल अगर एम्प्लॉयज़ के अंदर बिहेवियरल इश्यूज है तो एम्प्लॉयज़ को भी मोटिवेशन की ज़रूरत पड़ती है। उसके अंदर कोऑर्डिनेशन की स्किल्स को डेवलप करना ज़रूरी है। उसके अंडर में जो टीम के अंदर जो काम कर रहे हैं, उसके अंडर में जो काम कर रहे हैं उसकी स्किल्स को भी डेवलप करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट आते हैं, सेलेक्ट अप्रोप्रिएट ट्रेनिंग मेथड, कि कैसे ट्रेनिंग मेथड को यूज़ करना है, कैसे करते हैं आप एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग दिलवाएंगे। ट्रेनिंग मेथड की दो ब्रॉड कैटेगरीज होती हैं, on the job in the step appropriate training method is selected which fulfil training need. On the job training method एक होता है off the job training method. ये मैंने पिछले वीडियो में अच्छे तरीके से समझा दिया है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। ठीक है, इसमें ज़्यादा कुछ समझाने की जरूरत नहीं है। On the job on the job training method, on the job training training method, off the job training method में आ, मतलब ये होता है कि वर्क प्लेस के ऊपर एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग देते हैं। इसके लिए डिफरेंट टेक्निक्स यूज़ की जाती है। फॉर एग्जांपल जॉब रोटेशन है, कोचिंग है, मेंटरशिप है, जब इंस्ट्रक्शन ट्रेनिंग है, अप्रेंटिसशिप है, कम्युनिटी असाइनमेंट है, अंडर स्टडी है, सिलेक्टिव रीडिंग है। ऑफ द जॉब ट्रेनिंग में क्या होता है, मेथड का मतलब ये होता है कि आप किसी भी ट्रेनिंग सेंटर में एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग देते हैं, वर्क प्लेस के ऊपर ट्रेनिंग नहीं दी जाती है। उसके इसके लिए भी डिफरेंट टेक्निक्स की जाती है, इसके लिए भी डिफरेंट टेक्निक की जाती है। For example case study, case study method, incident incident method, role play method, in basket method, business games, lecture, conferences, इस simulation, visible visual training and audio visuals to a different method जिस जिनको उसे यूज जिनको यूज किया जाता है ट्रेनिंग दिलवाने के लिए एम्प्लॉयज़ को। ठीक है, तो अब वो नेक्स्ट आते हैं इसके बारे में, ऑन द जॉब ट्रेनिंग के बारे में, ऑफ द जॉब ट्रेनिंग के बारे में डिटेल में पढ़ने के लिए पार्ट टू देखें वीडियोस में। ओके, इम्प्लीमेंट ट्रेनिंग प्रोग्राम, इस स्टेप के अंदर ट्रेनिंग को कंडक्ट किया जाता है, एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग दिलवाई जाती है और इसी स्टेप के अंदर डिफरेंट रिसोर्सेज को अरेंज किया जाता है जो कि ट्रेनिंग के लिए चाहिए होता है। ठीक है, for example for example training के लिए एक ट्रेनर चाहिए, ट्रेनर एक या एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं और इसी तरह ट्रेनिंग के लिए डिफरेंट ट्रेनीज होंगे, वेन्यू होगा कि कोई क्लासरूम होगा जहां पर ट्रेनिंग दिलवाई जाएगी, रीडिंग मटेरियल होगा, मल्टीमीडिया होगा, डिफरेंट गैजेट्स होंगे, तो उसे यूज़ करते हुए एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग दी जाती है। ठीक है, अब आते हैं इवेल्युएट ट्रेनिंग प्रोग्राम में। इवेल्युएट ट्रेनिंग प्रोग्राम, जब जब एम्प्लॉय को ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती, जब एम्प्लॉय की ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है तो फिफ्थ स्टेप के अंदर एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग को इवेल्युएट किया जाता है कि ट्रेनिंग दिलवाने के बाद एम्प्लॉयज़ की परफॉर्मेंस के अंदर कोई चेंज आया या नहीं आया। इसके लिए डिफरेंट टेस्ट कंडक्ट किए जाते हैं, क्विज कंडक्ट किए जाते हैं, या एम्प्लॉयज़ की परफॉर्मेंस को एक्सेस किया जाता है, एम्प्लॉयज़ एम्प्लॉयज़ के परफॉर्मेंस को क्या किया जाता है, एक्सेस किया जाता है। एम्प्लॉयज़ की परफॉर्मेंस के अंदर कुछ sign scientificate certificate significant, okay sorry for that, improvement आई है तो इसके इसका मतलब यह है कि आपका ट्रेनिंग प्रोग्राम जो है वह राइट डायरेक्शन में है। लेकिन अगर एम्प्लॉयज़ के अंदर कोई सिग्निफिकेंट इम्प्रूवमेंट नहीं है तो इसका मतलब यह है कि आपको अपनी ट्रेनिंग प्रोग्राम को रिवीजन करने की ज़रूरत है। तो अब चलते हैं अब लास्ट स्टेप में, फीडबैक ऑफ ट्रेनिंग्स। ठीक है, इस ट्रेन से ये फीडबैक ली जाती है कि इस ट्रेनिंग के थ्रू उनके अंदर कोई इंप्रूवमेंट आई है या नहीं आई है। फीडबैक आमतौर पर रिटर्न फॉर्म में ली जाती है। ठीक है, feedback usually feedback is taken in written form about training concern, trainer, time, duration, gadgets used for training etcetera. Feedback आमतौर पर रिटर्न फॉर्म में ली जाती है, आमतौर पर रिटर्न फॉर्म में लेना ही जरूरी होता है, जिसमें ट्रेनिंग के डिफरेंट क्वेश्चन किए जाते हैं कि ट्रेनिंग का कंटेंट कैसा था, ट्रेनर कैसा था, ट्रेनिंग के लिए जो टाइम ड्यूरेशन था वह सफिशेंट था या नहीं था, ट्रेनिंग के लिए जो गैजेट्स उस यूज़ किए गए वह यूज़फुल थे या नहीं थे। ट्रेन ट्रेनिंग की फीडबैक को इनकॉर्पोरेट करके ट्रेनिंग प्रोग्राम को इफेक्टिव बनाया जाता है या ट्रेनिंग प्रोग्राम का ट्रेनिंग प्रोग्राम को क्या किया जाता है, मॉडिफाई किया जाता है। यह ट्रेनिंग का प्रोसेस था ह्यूमन रिसोर्स MANAGEMENT में। ठीक है, आई होप ये समझ में आ गया होगा। अ, ये टॉपिक यहाँ तक, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।